जय जीवदानी। Beauty with Astrology की फाउंडर मैं कामिनी खन्ना आप सभी प्यारे और समझदार सुंदर श्रोताओं के साथ एक बार फिर एक बहुत ही ज़रूरी जानकारी देने के लिए हाजिर हूँ। और आप सभी को शायद पता होगा कि 25 जुलाई 2019 को शुक्र अस्त होने वाले हैं और फिर वो 5 सितंबर को उदय होंगे। तब तक क्या-क्या असर होगा हमारे सभी राशि वालों पर, ये बताने के लिए अब मैं हाजिर हूँ। और साथ-साथ में मैं एक दूसरा वीडियो डालूंगी जो प्रत्यक्ष वीडियो होगा, उसमें आपको शुक्र के उपाय बताऊंगी। पहले आप ये सुनिएगा कि आपको क्या असर होने वाला है शुक्र के अस्त होने पर और क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और उसके बाद वो वीडियो देखिएगा जिसमें मैंने शुक्र के उपाय बताए हैं। सबसे पहले मैं आपको निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होके ऊपर बेल बटन आएगा और बेल बटन को आप क्लिक करेंगे तो मेरा ये चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। इसी तरह मैं आपसे निवेदन करूंगी, रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरा एक और यूट्यूब चैनल है YouTube slash Kaamini Khanna music, उसे भी प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और एक बेबी चैनल है यूट्यूब स्लैश कमाना खाना, जिसमें मैं आपको बहुत ही आसान सी रेसिपीज़ और भविष्य में डाइट के लिए रेसिपीज़ देती जाऊंगी, उसे भी प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आइए जानते हैं हम शुक्र के विषय में कि शुक्र महाराज कब कैसे अस्त हो रहे हैं, क्या असर डाल रहे हैं सभी राशि वालों पर। 25 जुलाई सुबह शुक्र अस्त हो जाएंगे 25 जुलाई 2019 को, और उसके बाद 5 सितंबर को शुक्र उदय होंगे। तो इसका मतलब क्या है कि तकरीबन एक महीना 10 दिन तक शुक्र अस्त रहेंगे। उसी बीच 30 जुलाई को बुध वक्री होके मिथुन में चले जाएंगे और 1 अगस्त को बुध मार्गी हो जाएंगे। उसके बाद 8 तारीख को, 8 अगस्त को मंगल महाराज नीच के हटकर सिंह में हो जाएंगे। 11 अगस्त को गुरु मार्गी हो रहे हैं और उसके बाद 16 अगस्त को शुक्र सिंह में चले जाएंगे। 17 अगस्त को उनके पीछे साथ साथ शुक्र के पीछे सूर्य भी सिंह में चले जाएंगे और 5 सितंबर को हो रहे हैं शुक्रोदय। बोलने का मतलब ये था, आपको सब ये जानकारी इसलिए दी क्योंकि शुक्र अस्त होने के बाद एक सा समय नहीं रहेगा। जैसे जैसे सब ग्रह ठीक होते जाएंगे, मंगल सिंह में हो जाएंगे, नीच के हट जाएंगे, बुध मिथुन के हो जाएंगे और सूर्य सिंह में आएंगे, तभी शुक्र की डिग्री कली सूर्य से दूर हो जाएंगे, शुक्र, तो काफ़ी कुछ फर्क आएगा। तो उसी प्रकार से हम जानेंगे ये राशि भविष्य मेष से लेके मीन राशि वालों तक के लिए कि शुक्र किस किस घर पे आपको असर डाल रहे हैं अस्त होकर। मेष राशि, आपके धन लाभ में कमी, थोड़ा सा बोलने में आपको मन बुझा बुझा, आप अपने कॉन्फिडेंस में कमी पाएंगे। अगर आप काउंसलिंग कंसल्टेशन के व्यवहार में हैं तो संभल के अपनी बातों में स्किल लाने के लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। विवाहित जीवन में बाधा आ सकती है, आपके मनमुटाव हो सकता है आपकी पत्नी से, और उनकी तबीयत ठीक रहे इसका भी आपको ध्यान रखना है। पार्टनरशिप में कोई बाधा ना आए इसका भी ध्यान रखें। अभी आपके विवाह के योग नहीं। वृषभ राशि, आपके लिए आप स्व को पेपअप रखिएगा। अगर कोई किसी प्रकार का प्रॉब्लम आता है स्व से रिलेटेड, तबीयत से रिलेटेड, तो मैंने जो दूसरा वीडियो इसके साथ ही दिया है उसको देखिए और शुक्र के उपाय कीजिए। साथ ही साथ आपको बता दूं कि मीडिया से रिलेटेड कामों में लिप्त हैं अगर आप, तो ये काम कम हो सकते हैं। आप अगर किसी भी प्रकार से अपना फ़ोटो शूट वगैरह कराते हैं तो आपको रिजल्ट्स पूरे नहीं आएंगे और हो सकता है कि आपको कोई लोन्स वगैरह ना मिले जिसमें आपको परेशानी हो और आपके मामा पक्ष से आपको कोई तकलीफ़ हो। लेकिन एक बात बता दूं कि इसी बीच जब बुध मार्गी हो जाएंगे और मंगल सिंह के हो जाएंगे तो आपको दूसरी तरफ से आपके फ़ायदे होंगे। आपको जो बेचैनी है अपने प्रेम संबंधों वगैरह को लेकर, आपकी शादी को लेकर, वो कम होगी और इसके साथ आपको बुध के मार्गी होने पर परिवार से सपोर्ट मिलेगा। साथ ही साथ आपको माइंड भी रिलैक्स होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए अब आपके लग्न का स्वामी बुध जो है वो मार्गी होने वाला है जाकर एक तारीख को, और तीस तारीख को वक्री होकर मिथुन में आएगा। लेकिन उससे पहले 25 तारीख को शुक्र अस्त हो रहे हैं, जो आपके माइंड के स्वामी हैं, आपके बच्चों के घर के, आपके विद्या पढ़ाई के स्वामी हैं। आपको बहुत ज़्यादा सजग रहना पड़ेगा अपनी पढ़ाई के लिए, अपने ब्रेन के लिए। आपको मेडिटेशन करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए। नर्वसनेस होती है, आपको डिप्रेशन होता है या किसी प्रकार का, तो आप मेरा वीडियो देखें और देखें कि मैंने क्या उपाय बताए हैं शुक्र के लिए। साथ ही आपके प्रेम संबंधों में अगर बिगाड़ आता है तो चुप करके बैठ जाइए। पाँच तारीख तक आपको कोई हलचल करने की ज़रूरत नहीं। विदेश से रिलेटेड यात्राओं के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये यात्राएं सफल नहीं होंगी और आपको खर्चा अनाप शनाप हो जाएगा और अपमानित हो सकते हैं आप या मन बुझ सकता है। लेकिन इसी बीच जब बुध तीस तारीख को मिथुन में आएगा और एक तारीख को मार्गी होगा तो आप अपने कॉन्फिडेंस को थोड़ा बहुत गेन कर सकते हैं। और ग्यारह अगस्त को जब गुरु मार्गी होगा तो आपको अपने काम के लिए भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपको काम ऑफर होंगे। शुक्र जब आगे सिंह राशि में चले जाएंगे तब आपको आपके भाग्यवर्धक संदेश छिटपुट आना शुरू हो जाएंगे। कर्क राशि, कर्क राशि के लिए अब शुक्र का ये मोमेंट आपको धन लाभ में कमी दे सकता है, पैतृक संपत्ति से संबंधित विवाद दे सकता है, ताया चाचा से कोई आपका विवाद है प्रॉपर्टी के लिए तो वो तूल पकड़ सकता है, कोर्ट केसेस में प्रॉब्लम और घरेलू समस्याएं, आपकी माता से रिलेटेड, उनकी तबीयत से रिलेटेड ध्यान रखना, वाहन न खरीदना और साथ में अगर घरेलू हेल्पर्स के साथ चिड़चिड़ होती है तो आपको उनका भी ध्यान रखना है। किसी भी प्रकार से अपने घर का माहौल ख़राब नहीं करना है। लेकिन जब मंगल बदलेंगे, नीच के हट जाएंगे मंगल 8 अगस्त को, तो आप काफ़ी बेटर फील कर सकते हैं अपने माइंड के विषय में और आपके डिसीजन सही होंगे। आपको जो बच्चों से रिलेटेड प्रॉब्लम थी वो कम होगी और साथ ही साथ जब सूर्य सिंह में आ जाएंगे तो सूर्य के सिंह में आते से ही आपके परिवार से आपको फुल सपोर्ट और धन आगमन थोड़ा बहुत शुरू हो जाएगा। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए अब जब तक शुक्र और सूर्य साध बने हुए हैं आप भी बेचैन हैं और शुक्र अस्त हो जाने से आपके कामों में कमी, आपके बैंकिंग रिलेटेड व्यवहार में गड़बड़ी, आपके कोई मीडिया से रिलेटेड कामों में उलझन और आपकी यात्राओं में उलझन हो सकता है। आपको अपने छोटे भाई बहनों से मनमुटाव हो और पराक्रम और उमंग में कमी आए, लेकिन 8 अगस्त के बाद घरेलू झंझट कम होंगे और 11 अगस्त को गुरु मार्गी होने से आपकी हेल्थ सुधरेगी। आपके काफ़ी सारे मेंटली जो अटके हुए हैं काम, आपको डिसीजंस लेने हैं, वो भी अपने आगे बढ़ेंगे। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए आपके द्वितीय भाव का स्वामी शुक्र और भाग्य का स्वामी, तो आपके परिवार में थोड़ी मनमुटाव और आपके वाणी या बोलने से कुछ मनमुटाव बढ़ना, पैसों का लेन देन ज़्यादा ना करें, पैसों की हानि होना और आपके कह सकती हूँ मैं कि जो ऑफर्स पहले आ रहे थे अब नहीं आ रहे तो बेचैन मत होइए, एक महीने की बात है। लेकिन बीच में जब बुध हो जाएगा मिथुन का, तब आपके काम फिर से बढ़ेंगे, एकदम निराश होने की ज़रूरत नहीं। मंगल जब सिंह में मूवमेंट कर जाएंगे तो आपके विदेश रिलेटेड काम भी बनेंगे और सूर्य जब सिंह में आएंगे तब भी आपके विदेश रिलेटेड काम बन सकते हैं। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपकी हेल्थ का सर्वोपरि ध्यान रखना आपके लिए सर्वोत्तम रहेगा। आप मेरा वीडियो देखिएगा जिसमें मैं एक्सप्लेन करूंगी कि कैसे शुक्र के उपाय किए जाते हैं, उसको एनहांस किया जाता है। अब आपकी तबीयत का ध्यान रखना, एक्सरसाइज, योग, मेडिटेशन करना और अपने डॉक्टरी चेकअप कराना आपके लिए सर्वोपरि है। आपके विवाहित जीवन में सजग रहना, कलेश ना करना और आपके पार्टनर्स के साथ कोई अनबन नहीं करना, ये आपके लिए सर्वोपरि रहेगा। इसी बीच जब मिथुन में बुध आएगा तो आपको भाग्योदयकारी संदेश आ सकते हैं और साथ में आपके मंगल के सिंह में खिसक जाने के कारण विवाहित जीवन में जो आपको आपके पार्टनर्स और आपके पत्नी या पत्नी जो भी होंगे उनसे धन लाभ हो सकता है, आपको परिवार में खुशी छा सकती है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए आपके लग्न के स्वामी जो हैं मंगल, 8 अगस्त को नीच के हटकर सिंह में जब आएंगे तब आपके काम बढ़िया होने शुरू हो जाएंगे और उससे पहले बुध मिथुन में आके आप, आपकी तबीयत भी ठीक करेंगे, लेकिन इन दोनों के आने से पहले शुक्र अस्त हो रहे हैं। इस वजह से आपके पति पत्नी के संबंध खराब ना हो, आपके अगर मैं कहूँ कि पार्टनरशिप में संबंध खराब ना हो, आपके अगर दूसरे बच्चे मतलब सेकंड नंबर के चाइल्ड को कोई प्रॉब्लम ना हो, ये आपको ध्यान रखना है। आपको अपना शादी का योग बना हुआ अभी टाल दो, क्योंकि शुक्र अस्त होने पर शादियां नहीं होती, ना कोई चुनाव होता है। आपके अगर शादी नहीं हुई है और प्रेम संबंधों में कोई प्रॉब्लम है तो भी 5 सितंबर तक शांत रहो। अगर मैं कहूँगी कि आप मेरा वीडियो देखें तो गलत ना होगा, वीडियो देखें जिसमें मैंने शुक्र के उपाय दिए हैं आपको। आपके अंधाधुंध खर्चे संभालिए आप और विदेश रिलेटेड कार्यक्रम फिलहाल हो सके तो स्थगित कीजिए, जाना ही पड़े तो मेरा वीडियो देखकर शुक्र के उपाय कीजिए। धनुराशि, धनुराशि के लिए आपके लग्न के स्वामी तो 11 अगस्त को उदित होने वाले हैं, जिससे आपके काम फटाफट बढ़ेंगे। आपकी मदर की तबीयत ठीक होगी, घरेलू सुख सुविधा में वृद्धि होगी। आपके वाहन वगैरह तो अभी खरीदने के पूरे आसार हो गए हैं, सुख मिलेगा आपको वाहन का। लेकिन जो शुक्र अस्त हो रहे हैं उससे आपके विरोधियों में वृद्धि और पैसे की कमी हो सकती है। अपने पैसे संभालिए, लोन्स ना दीजिए किसी को, ना लोन लीजिए। पैतृक संपत्ति से संबंधित विवादों में ना उलझिए, कोर्ट केसेस में ज़्यादा ना उलझिए, जितना हो सके अपने आप को बचा के रखिए। आपके ताया चाचा या आपके बड़े भाई बहनों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उलझिए मत, आगे चल के स्थिति ठीक होगी। अब जो मिथुन का बुध हो जाएगा तब आपको काफ़ी चैन आएगा अपने वैवाहिक जीवन में और आप काफ़ी डिसीजंस अपने शादी को लेकर जो कि 11 नवंबर के बाद होने के चांसेस हैं पूरा साल भर, तो ले सकते हैं। और दूसरी बात कि जैसे ही सूर्य सिंह में आ जाएंगे तो आपके कोई बड़ा ऑफर आपको मिलेगा जो काम से रिलेटेड होगा। तब तक के लिए आपको सुख शांति बनाए रखनी है। मकर राशि, मकर राशि के लिए अब जो है बुध का जो ये स्थानांतरण आपको देगा जो लोन्स वगैरह जो चाहिए थे उसमें आपको प्राप्ति देगा और जो विरोधी खड़े हुए थे आपके बहुत सारे, उनको थोड़ा शांत करेगा। लेकिन उससे पहले जो 25 जुलाई को शुक्र अस्त होता है वो आपको माइंड की परेशानी दे सकता है। आपको मेडिटेशन, योग, एक्सरसाइज करना चाहिए और साथ साथ में मेरा दिया हुआ वीडियो देखिए और उपाय कीजिए। आपके कार्य स्थगित हो सकते हैं, आपके कार्यों में बाधा आ सकती है, स्लो डाउन हो सकते हैं। ऐसा न सोचिए कि काम ख़त्म हो जाएगा, जी नहीं, आगे 5 सितंबर के बाद काम फिर ठीक हो जाएगा। तब तक जो गुरु मार्गी होंगे वो भी आपको यात्राओं पर, शुभ यात्राओं पर ले चलेंगे और हो सकता है विदेश रिलेटेड कामों में कोई वृद्धि हो। तो सिंह के सूर्य होने के बाद हेल्थ में भी आपके सुधार आएगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लिए अभी तो फिलहाल जो शुक्र का अस्त होना है वो आपको घरेलू चिंताएं दे सकता है। माता से रिलेटेड आपको चिंता हो सकती है। वाहन वगैरह अभी खरीदने का योग नहीं, अगर आपको रेनोवेशन वगैरह करना है तो भी थोड़ा रुक जाइए। अभी आपको भाग्य से रिलेटेड कुछ बातें हैं, डिसीजंस लेने हैं जो अभी नहीं ले सकते आप, आगे चल के लीजिएगा। अपने बड़े भाई बहनों से मनमुटाव मत कीजिएगा। और अगर मैं पॉजिटिव साइड देखूं तो मिथुन के बुध होने से आपके डिसीजन सही हो जाएंगे, बच्चों से खुशी मिलेगी आपको, हेल्थ अच्छी होगी और गुरु के मार्गी होते ही आपके काम भी शुरू हो जाएंगे, धन लाभ भी छिटपुट होगा और परिवार खुश रहेगा पैसा आने से। मीन राशि, आपके लग्न का स्वामी अभी मार्गी नहीं है तो आप बेचैन हैं, ऊपर से शुक्र अस्त होंगे तो आपकी यात्रा जो धड़ाधड़ चल रही थी उसमें बाधा आएगी। अब थोड़ा आराम कीजिए, अब थोड़ा बैठिए, उत्साह उमंग में कमी आएगी, थोड़ा सा रेस्ट कीजिए। छोटे भाई बहनों से मनमुटाव हो सकता है आपका, हेल्थ खराब हो सकती है, तो शुगर ज़्यादा ना खाएं, मोटे ना हो जाएं। और दूसरी बात, अपनी यूट्रस, माहवारी या ओवरीज से रिलेटेड, पेट से रिलेटेड कोई परेशानियां हैं हमारी स्त्रियों को, बहनों को, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि अपना चेकअप्स वगैरह करवाते रहिएगा। मिथुन का बुध जैसे ही चतुर्थ में आएगा आपको घरेलू परेशानियां कम होंगी, वाहन वगैरह खरीद सकेंगे आप। और एक बात, जैसे ही गुरु उदय हो जाएंगे आपके काम फिर से थोड़ा बहुत खसकेंगे और आप बेटर फील करेंगे, तो बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं। और मंगल महाराज जब नीच के हट के आपके षष्ठ में आएंगे तो विरोधियों का सामना आप अच्छे से कर पाएंगे और आपके लोन्स वगैरह खुलेंगे। मैं कामिनी खन्ना बता रही थी शुक्र के अस्त होने पर मेष से लेके मीन राशि वालों को क्या असर होगा। और मैंने समय समय पर कहा भी कि मेरा दूसरा वीडियो देखिए जिसमें मैंने उपाय बताए हैं शुक्र के। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।